शकुंतला की बहु होल में बैठी हुई देर रात होरर फिलम देख रही होती है तब ही उसे डर लगता है और वो वहाँ से जल्दी से टीवी बंद करके अपने कमरे में चली जाती है अरे क्या हुआ? ऐसे डरी क्यों हो? तो भूत देख लिया क्या? मैं थोड़ी डरती हूँ इन सबसे आपको क्या लगता है? मैं आपकी तरह भूत प्रेट से डरती हूँ? हाँ हाँ अब सोचाओ और मुझे भी सोने दो वरना जैसी तुम्हारी आदत है न मुझे तो अच्छे से पता है कि तुम्हे भूत प्रेट से कितना प्यार है किरन को तो भूत की फिलम देख कर ही डर लगा हुआ था अब वो करती भी क्या? चल्दी से चादर तान कर सो जाती है अब अगली सुबह जब शकुंतला उड़ती है और होल में जाती है तो वो देखती है उसकी बहु किचन में काम कर रही है बहु चाई ले आ ज़रा एक कप? जी मा जी अभी लाई मस होने ही वाली है अब जैसे ही शकुंतला सोफे पर बैठती है तब ही वहां उसकी पडोसन विम्ला का आना होता है अरे शकुंतला कैसी है लगता है अभी अभी ही उठी है अरे आजकर नीद ही तो बहुत आती है क्या करूं और बता कैसे आना हुआ चाई पीने आई हूँ मेरे लिए भी एक कप चाई बनवाले कितनी बेशरम है विम्ला तू थोड़ी तो शरम कर ले अरे तुझसे कैसी शरम शरम तो दूर के लोगों से होती है और तुझसे कैसी शरम मुझे चलब थोड़ा सा टीवी चला दे अरे वो रहा सामने रिमोट खुद ही चला ले अरे शकुंतला कल राज से ही मेरे गुटनों में बहुत दर्द है और मेरा मन नहीं लग रहा था विमला की बाते सुनकर शकुंतला खुद सोफे से उठती है और टीवी चलाने के लिए जैसे ही रिमोट हाथ में लेती है वैसे ही विमला शकुंतला को देख कर चिला पड़ती है अरे शकुंतला ये क्या है तू फ्रेश नहीं हुई क्या जो सोफे को ही गिला कर दिया तुने अरे कुछ भी बोलती है चार-पांच साल की बच्चे थोड़ी हूँ जो ये सब करूँगी अरे तो जो मैं देख रही हूँ वही कह रही हूँ रुक मैं भी देख हूँ जरा तू कहना क्या चारही है अब जैसे ही शकुंतला जहां बैठी थी वहां जाती है और देखती है कि सोफा तो गीला है तब ही वहां शकुंतला की बहु का आना होता है विमला काक्की माजी आप दोनों की चाय और ये तो सच में गीला है बहु क्या गिराय है तो नेस पर माजी मैं क्या ही गिराऊंगे इस पर तू अपनी बहु को क्यों दोश दे रही है मुझे सच में तुसे ये उमीद नहीं थी तू ऐसा काम कर सकती है अरे तुझे पता नहीं चला थत शकुंतला विम्ला तेरा अभी जादा हो रहा है मेरी इतनी भी उमर नहीं हुई है कि मुझे इन सब बारे में कुछ पता नहीं चलेगा अरे बहु इसे ही पिला चाये मुझे इसे ये उमीर नहीं थी अब विम्ला के जाने के बादे अपने बहु का वाज दे कर बुलाती है और अपनी बहु से कहती है अरे बहु देखना जरा मेरा बिस्तर गीला है ऐसा कैसे हो सकता है मैं ये सब कर रही हूँ बिस्तर पर और मुझे पता भी नहीं लग रहा है मैं तो रात में बात्रूम दो बार जाने के लिए उठती हूँ मा जी कल सोफे को गीला किया और आज बिस्तर को छी मा जी आपसे ये उमीद नहीं थी अरे लेकिन बहू तु मेरी बात समझने की कोशिश क्यों नहीं करती है मा जी मैं समझ ही तो रही हूँ कि अब आपकी उमर हो गई है और इस उमर में ये सब हो जाना अच्छी बात नहीं है आपको डॉक्टर को दिखाना ही होगा अरे बहू मेरा विश्वास क्यों नहीं करती तू ये सब मैंने नहीं किया है मा जी मुझे और भी काम है शकुंतला को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखर वो बिस्तर गीला कैसे कर रही है जबकि वो दो बार तो वोश्यम जाने के लिए उठती है इधर किरन किचन में काम करते हैं खुब खुश हो रही होती है मा जी ये सब क्या कर रही है मुझे तो सुन कर ही देख कर ही बहुत मजा रहा है शकुंतला नहाने जाई रही होती है तब ही शकुंतला के घर उसकी जिगरी विमला का आना होता है अरे शकुंतला सुन मैं तुझे ये बताने आई थी कि शाम में बजार चलेंगे और तू इतने सुबा ये कपड़े लिए कहां जा रही है मा जी ने आज भी बिस्तरगी लखिया है विम्ला का की वहीं जा रही है क्या? शकुंतला राम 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 ये सब तू क्या कह रही है इस उमर में जो काम तेरे पोता-पोती को करना चाहिए वो कम तू कर रही है देख विमला इस बात के बारे में मैं भी जानना चाहती हूँ कि आखिर सच क्या है मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रही हूँ लेकिन ना तो तू और ना ही मेरी बहू मेरी बात पर विश्वास कर रही हो अरे ये जो हम देख रहे हैं ये बात कोई जुट लाने वाली थोड़ी न है अरे मुझे नहाने जाने दो मुझे और भी काम है ऐसे ही समय बित्त है और शेकुंदला रोज ही विस्तर गीला करने लगी थी और शेकुंदला का रोज ही मजाग बनने लगा था और शेकुंदला को इससे भी ज्यादा परेशान हो चुकी थी बस बहुत हुआ मुझे खुद पर पूरा पूरा यकिन है कि मैं ये सम नहीं कर रही हूँ मेरे साथ कोई गंदा मजाग कर रहा है और वो बहु या विमला ही हो सकती है कोई तीसरा तो मेरे घर आता भी नहीं है अब शेकुंदला भी अपने बिस्तर गिला होने का राज पता लगाने में जुट जाती है और वो देर राज सोने का नाटक करने लगती है तब ही देर रात करीब दो बुजेस की वहु उसके साथ सोने आती है माजी की नीन का मुझे बस एक ही फाइदा होता है इनके गहरी नीन में मैं इनके साथ सो भी जाओ तो भी ने पता नहीं चलता है अच्छा तो यह मेरे सोजाने के बाद ही मेरे साथ सोने आती है और मुझे पता भी नहीं माजी वीना पूरा बिस्तर घेर कर सोती है अरे माजी थोड़ी तो जगा दीजिए मुझे भी सोना है अब शेकुंतला सो जाती है और जब वो उड़ती है तो देखती है कि आज उसका फिर से बिस्तर गीला है और अब शेकुंतला का पारा हाई हो जाता है और वो अपनी बहु को बुलाती है अरे माजी क्या हो गया क्यों इत्ता हला काट रही हो आप क्या हो गया रात में तू भूत की फिल्म देखकर मेरे पास सोने आई थी और मैंने तुझे अपनी आँखों से कमरे में आते देखा था माजी नहीं नहीं मैं नहीं गई थे अपके कमरे में आप क्या कहना चाहती हो कि मैं गई थे आपके कमरे में और ये बिस्तर मैं नहीं गीला किया है हाँ ये बिस्तर तूने ही गीला किया है और मैंने तुझे रात में अपने साथ सोता वो भी देखा था शाकुंदला और किरन में खुब भहस होती है और किरन मान नहीं रही थी कि ये सब उसका किया है लेकिन शाकुंदला जब अपनी बहु से कहती है कि अगर उसने नहीं बताया तो वो अपनी बहु का घर से निकाल देगी तब जाकर किरन सब कुछ सच बताती है माजी हर दिन मैं आपके पास आया करती थी सुने के लिए क्योंकि मुझे पता है कि मैं भूत प्रेत वाली फिलम देखकर डर जाती हूं और इसी तरह मैं बिस्तर गीला कर देती हूं और अगर मैं उनके साथ सोती तो उन्हें बस इस बात का पता चल जाता इसलिए मैं पहले आपके पास सोजाय करती थी और जब मेरा बिस्तर गीला हो जाता तो तू वहां से उठकर चली जाती थी हाँ माजी ऐसे ही है लेकिन मैं आपके पैर पढ़ती हूं आप ये बात किसी से मत कहिएगा अब तो तूने जिस तरह मेरी बदनामी करवाई है उसी तरह मैं भी तेरी बदनामी करवा कर रहूंगी तू भी देख मैं तुझे दिखाती हूं माजी मैं आपके पैर पढ़ती हूं मुझे माप कर दीजिए माजी नहीं शकुंतला तू अपनी बहुँ पर अक्तिया चार कर रही है अरे तू ऐसी नहीं तीरा नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है ये तो मेरे पैरों में इसले गिरी है क्योंकि ये बिस्तर माजी यह आप क्या कहने जा रही है अरे तेरा गिला किया हुआ बिस्तर बेचारी ये क्यू धोए हाँ वही तो मैं भी माजी को यही समझा रही हूँ कबसे शकुंतला के सामने सब कुछ सचा जाता है आखिर बिस्तर गिला करता कौन है कीरन को होरर मूवी का इतना शोक था कि वो मूवी जरूर देखती और राद को अपनी सास के बिस्तर पर जाकर सो जाती और अपनी सास का ही बिस्तर गीला करकर अपनी सास का नाम लगा देती थी लेकिन शकुंतला भी इस राज से परदा उठा ही लेती है बादरपुर गाओं में तुलसी अपने पती गंगू और बेटी खुशे के साथ रहा करती थी तुलसी और गंगू खेती बाड़ी करके अपने घर को चलाया करती लेकिन इस बार गंगू की फसल कुछ खास नहीं हुई थी जिससे गंगू बहुत चिंता में था और वो अपना पिछला करजा और आने वाली दिवाली का खर्चा कैसे उठाएगा ये सूच रहा था तुलसी खाना लगा दो मुझे बची हुई सबजिया लेकर मंडी भी जाना है अरे भई मुझे तो कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है कि इस दिवाली में तुम्हारी और खुशी की पसंद की चीज़े कैसे ला पाऊंगा मैं आप चिंता मत कीजी सब ठीक हो जाएगा मुझे मेरे भगवान पर पूरा भरोसा है मैं एक असाय पिता हूँ जो अपनी बच्ची की जरूरत की चीज़ों को भी पूरा नहीं कर पा रहा हूँ ना ही उसे खुशी दे पा रहा हूँ पापा पापा मुझे रियाने मारा और कहा कि मेरे कपड़े गंदे हैं और मैं गरीब हूँ और मैं उन बच्चों के साथ नहीं खेल सकती हो मैंने तो तुझे कितनी बार माना किया है तुम मर जाया कर उनके साथ खेलने लेकिन तु है कि मेरी बात मानती ही नहीं है अरे तुम खुशी को क्यो डाट रही हो वो तो बच्ची है पापा पापा इस बार मुझे साइकल चाहिए दिवाली पर मेरे सबी दोस्तों के पापा ने उन्हें साइकल दिला रखिये मुझे भी साइकल चाहिए नहीं नहीं इस बार तो साइकल तो क्या हम नहीं कपड़े के बारे में भी नहीं सो सकते बेटा खेती में पहले ही बहुत नुक्सान हो चुका है और अब नहीं लगता कि दिवाली के लिए भी पैसे होंगे हमारे पास लेकिन माँ आपने ही तो कहा था ना इस दिवाली पर आप पापा से कहकर मेरे लिए अच्छी सी साइकल दिलवाओगी हाँ मैंने ही ये कहा था लेकिन अब मैं ही ये कह रही हूँ कि इस दिवाले भी तेरी साइकल नहीं आ पाएगी ये सब पांस बेठा गंगो सुन रहा था अब वो खाना खाने की बाद वहां से निकल जाता है और बाजार सबजी लेकर पहुचता है और उसे बेचने की बाद वो देखता है कि बाजार में पठाके, फूल माला, लाइट्स की दुकान लगी थी और लोगों की बहुत भीड थी दिवाली नस्दीक है और मेरे पास ये नाम के 200 रुपे है जो मैंने अभी सबजी बेचकर कमाए है क्योना मैं दिवाली के त्योहार पर कुछ करूँ जिससे मेरा भी काम बन जाए और खुशी की साइकल भी आ जाए गंगो घर पहुचकर अपनी पतनी तुलसी को राशन दीता है और अपनी पतनी से कहता है सुनो इस दिवाली तो हमारे पास कोई ऐसा काम नहीं है जिससे पैसा हो पाए और हम दिवाली मना सकें लेकिन मेरे मन में एक सवाल है क्या मैं भी बाजार में फूल माला की दुकान खोल लूँ हाँ ये तो बहुत अच्छा काम है लेकिन इसके लिए तो पैसो की जरुत होगी और हम तो पूल माला की दुकान लगाने के लिए पैसे कहां से लाएंगे कहीं आप जमिदार से पैसे मांगने की तो नहीं सोच रहे हैं न हाँ, मैं जमिदार जी से कुछ पैसे उधा ले लूँगा और जब काम चल जाएगा तो उन्हें लोटा दूँगा लेकिन हमने तो अब तक उनका पिछला करजी चुकता नहीं किया है पर आप उनसे एक बार पैसे मांग कर देखे कहीं वो दे दे अब गंगो अपनी पतनी से बाचित कर जमिदार जी के घर की तरफ निकल पड़ता है शाम का समी था और गंगो अपनी मन में कई सारे सवाल ले जमिदार के घर पहचता है ना जाने ये किसमत को क्या मन्जूर है आने वाली है दिवाली तब भी पड़ी हुई है मेरी जेब खाली वाह क्या बात है गंगो ये तो कविता बन गई लेकिन गंगो इस कविता से तेरा घर नहीं चलेगा सोच तुझे क्या करना है वरना ये दिवाली रूखी सूखी जाने वाली है जमिदार नी जी मालिक घर पर नहीं है क्या मुझे उनसे कुछ काम था वो आप तो जानती है न इस बार खेती में कितना नुकसान हो गया है तो मैं सोच रहा हूँ कि मुझे थोड़े से कर्ज मिल जाता तो मैं इस दिवाली पर अपना कुछ काम कर पाता तु अपना और कुछ क्या करेगा पहले पिछला कर्ज चुका तभी दर्वाजे पर नजर आना समझा तू पता नहीं कितने बेशम लोग हैं ना जाने कहां-कहां से चले आते हैं जमिदार नी जी मैं जल्द ही आपके पैसे चुका दूँगा पस इस दिवाली तक का मुझे थोड़ा सा और समय दे दीजिए नहीं नहीं तुझे मैं अब और कर्ज नहीं दे सकती हूं बलकि एक दो दिन में मैं अपने नोकर रामू को तेरे घर भेजने वाली थी लेकिन तू तो इतना विखारी निकला कि पैसे देने से पहले यहां भीक मागने पहुँच गया नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है जमीदार नी जी मैं आपके पैसे जल्द ही लोटा दूँगा अच्छा तो मैं चलता हूँ और जल्द ही आपके पैसे भी लोटा दूँगा इतना बोलकर गंगो वहां से अपने घर की तरफ ने कर पड़ता है गंगो बहुत ज़्यादा उदास था और अपनी तंगहले के बारी में सोच रहा था और अब वो अपने घर पहचता है अरे क्या हुआ इतने उदास क्यों है आप जमीदार जी ने पैसे नहीं दिये जमीदार जी घर पर थे नहीं और जमीदार नी जी ने खाली पीली इतना को सुना दिया और पैसे भी नहीं दिये कोई बात नहीं यह लिजए मेरे गहने जो मुझे मेरी माँ जी ने दिये थे आप इसे गिरवी रखकर जो पैसे मिले उसे फूल माला की दुकान में लगा देना अब अगली सुबा ही गंगो उटकर अपनी पत्नी के दिये हुए गहनों को सुनार के यहां गिरवी रखक कुछ पैसे लाता है और उसे वो बाजार में फूलों की दुकान खोलता है लेकिन जहां गंगो अपनी फूलों की दुकान खोलता है वहां पहले से ही फूलों की दुकानी थी क्यों रे किस से पूछ कर तुने यहां दुकान लगाई है तरे आखों में मोत या बिंध है क्या दिखता नहीं यहां पहले से फूलों की दुकान है और यहां पर तूने अपनी दुकान खोल ली देखिए आप तमीज से बात कीजिए मैंने अगर यहां दुकान लगाई है तो मैं अपनी मेहनत का यह फूल माला बेज कर खाऊंगा और तुम अपनी मेहनत का आज धंदे का समय है वरना तेरी अकलतों में अच्छे से ठीकाने लगाती फूल वती की दुकान के आगे दुकान खोलने का क्या नतीजा हो सकता है यह तुझे पता चलता गंगू अपनी फूल माला की दुकान लगाता ही है कि उसकी सामने जिसकी फूल माला की दुकान थी वो गंगू से लड़ पड़ती है ऐसे ही काफी समय बीच जाने के बाद ही गंगू की दुकान पर कोई नहीं आता और उसके सामने वाली दुकान पर लोगों की भीर लगी होती है तब ही गंगू देखता है कि सामने वाली फूल माला के दुकान पर एक औरत आई है जिसे उस औरत ने धका दिया था पापा पापा आपने देखा उस अम्मा को उन आंटी ने कैसे धका दिया आप वो बोड़ी औरत गंगो की दुकान पर आती है और गंगो के सामने हाथ जोड़े कहती है अरे बेटा जरा दो फूल माला मिल जाएगी क्या मा लक्षमी पर चड़ानी है लेकिन मेरे पास फूल माला के लिए पैसे नहीं है अब क्या करूँ अब तद तो सुबह से बोनी भी नहीं हुई है और ये अम्मा मुझसे बिना पैसो के फूल माला मांग रही है ना ना मैं नहीं देता पापा पापा दे दो नहीं नहीं फूल माला मा कहती है हमें हमेशा दूसरों की मदद करने चाहिए तब भी भगवान जी भी हमारी मदद करते हैं बेटा क्या सोच रहा है मुझे बुडिया पर थोड़ी तो दया कर हाँ हाँ मैं अभी देता हूँ अम्मा रुको ये लो आपके दो फूल माला अब वो बुड़ी औरत तो फूल माला लेकर चली जाते हैं लेकिन कुछ देर बाद ही गंगो देखता है कि उसके दुकान पर ग्रहकों की भीड लगने रगती है शाम होते होते गंगो के पास एक भी फूल माला नहीं बचती अरे वा उस अम्मा के आने के बाद ही मेरी दुकान पर इतने सारे लोग आने लगे मेरी दुकान का एक भी फूल माला नहीं बची चलो अब चलता हूँ घर आज की कमाई तो अच्छी हो गई कल आदे दिन दुक से कहती है जरूर मालक्षमी के रोप में वो बोड़ी औरत हमारी मदद करने आई थी जो भी हो लेकिन वो अम्मा हमारे लिए लगी थी अब अगली रोज गंगो फिर से सुभा सुभा ही मार्केट के लिए निकल पड़ता है और अपनी फूलों की दुकान लगा कर बैठ जाता है और ग्राह को का इंतिजार करनि लगता है तभी वो बुड़ी औरत गंगो के दुकान पर आती है और गंगो से कहती है बेटा कल तुमने मेरी मदद की आज मैं तुम्हारी मदद को आई हूँ तुमने मेरे बुरे समय पर मेरी मदद की तो मैं भी तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ लाओ दो में लोगों के पास जाकर ये फूल माला बेचाऊं गंगु के सर पर जैसे ही बूड़ी औरत हाथ रखती है गंगु मा के आशिरवात का एहसास करता है और जब वो अपना सर उठा कर उस बूड़ी औरत की तरफ देखता है तो उसे मा लक्ष्मी के दर्शन होते हैं आहां अभी देता हूं माला भाई रुको तो जरा अम्मा रुको अम्मा अब वो बोड़ी औरत तो वहां से चली जाती है लेकिन दिवाली वाले दिन भी गंगु की फूल माला से अच्छी कामाई होती है जिसे वो अपने घर के लिए तो सामान लेता ही है लेकिन अपनी बेटी खुशी के लिए एक अच्छी सी और नई सी साइकल भी खरीता है मालती हर रोज की तरह सुबा उठकर घर का काम कर रही होती है कभी मालती अपनी बेटी राखी को खराटे मारता हुआ देख उसको अवाज लगाती है अरे उठ भी जा राखी उठ जा जहां जाएगी अगर तु ऐसे ही सोती रही तो तेरी सास तुझे तो क्या मुझे भी खुब गालिया देने वाली है अरे मा क्यों चला रही हो सुबा सुबा लगता है आपको फिर से मेरी सास की याद आई मालती के बिना उठाए तो राखी आखिर कहां उठने वाली थी इसी वजह से मालती उसे यही समझाया करती थी कि ससुराल में उसका क्या हाल होगा मैं जा रही हूँ तेरे बाउजी को खाना देने बाकी बचा बरतन धो ले समझी हाँ बस अब और क्या ही रह गया है जिन्दगी में ये बरतन धोना कभी खाना बनाना और बचे दिन में अपनी सास के ताने सुना मा अगर मेरी सास मुझे ऐसे ही ताने देगी न तो कितना मज़ा आएगा हाँ हाँ क्यों नहीं जैसे तू है वैसे परपंच करने वाले सास भी मिले तुझे मैं तो यही कहूंगी तब जाकर तेरा दिमाग ठिकाने आएगा अरे मा जो भी कहो लेकिन आपके तानों से में पक चुकी हूँ अब तो बस सास के तानी सुनने है वो भी सुभा सुभा वाले बहू अरे ओ बहू चाय बनी की नहीं या चाय की पतीली में खुदी बैठ गई है तू सच मैं इस लड़की का दिमाग खराब हो गया है इसके बाप को तो आज ही कहती हूँ कि इसके लिए रिष्टा देखे अरे हाँ हाँ मा और मा पापा से भी ये कहना कि सास मुझे खतरनाक से खतरनाक चलेगी उसके लिए कोई टेंशन नहीं रिष्टा देख रहे हैं तेरे लिए कोई पडोसी देश को उड़ाने के लिए मिसाइल नहीं समझी और वो तो अपने मा बाप पर छोड़ दे तेरे लिए हम लड़का कैसा डूनेंगे लड़का तो कैसा भी चलेगा मा लेकिन मुझे सास चाहिए सास वो भी साजिशे वाली सच में ये कितनी बेशरम हो गई है आज ही इसके बापु से कहती हूँ कि कुछ भी करो किसी से भी पैसे लाओ लेकिन इसकी शादी करवा ही दो ससराल तो बड़ा ही अच्छा है और मेरी सास भी मुझे साजिशों वाली ही लग रही है चलो अब शुरू होगा सास बहु और साजिश का दोर बहु आज सी घर तेरा है तुझे ही इस घर का ध्यान रखना है चल अब थोड़ा आराम कर ले अभी तो मेरी सास की मुझे एकदम शेह टपक रहा है कितना मीठा बोल रही है बाद में यही शेह जहर बन कर निकलेगा इनके मुझे राखी तो ऐसी सास चाहती थी जो उसके लिए साजिशे करे लेकिन उमा ने तो पहले ही दिन राखी पर धेर सारा प्यार लुटा दिया अब अगली सुभा राखी का सुभा के दस बचे उठना होता है अरे माजी घर का सारा काम हो चुका है क्या और आपने मुझे सुभा उठाया भी नहीं अरे मैंने मुहन से पूछा था कि बहु सो रही है या जगी है तो उसने कहा वो तो बहुत घरी नीन में है और मैंने भी छोड़ दिया अरे तो आपको तो उठाना चाहिए ना माजी मुझे आप तो सास हो मुझे कहती अरे बहु कब तक सोएगी उठ भी जा सुभा हो गई और और बरतन कौन तेरा दादा पर दादा धोने आएगा क्या बहु ये तु क्या बोल रही है मैं ऐसा भला क्यों कहूंगी तुछ से तू भी तो किसी के घर की बेटी है ना चल अब ये सब छोड़ और खाना बना हुआ है निकाल कर खा ले ये मैं क्या सुन रही हूँ मेरे कानों से कहीं खूनना निकल आए ए प्रभू सास मांगी थी सास ये मां से ज़्यादा सीधी साधी सास थमादी तो ऐसा लग रहा है जैसे मेरे चीने का कोई मतलबी नहीं रह गया हो अब राखी को समझ नहीं आ रहा था कि उसकी सास सच में ऐसी है या फिर कोई धोंग कर रही है देर शाम उनकी पड़ोसन रज्जो वहां आती है अरे बहु क्या बात है तेरी सास कहीं नजर नहीं आ रही है यहीं हूँ इधर देख इधर तु मेरी बहु को क्यों बोल रही है अरे नहीं मैंने तुझे देखा ही नहीं और ये तु क्या बरतंद हो रही है बहु को बोल वो करेगी घर के काम क्यों तु भी तो अपनी बेट दिन Never सकती है समझी न तु इसलेगे अपनी बहु को बोल कि काम करे घर का चल चोड एक कब बहु के हाथ के चाये पिला दे बहु कभी बेटी नहीं बन सकती county न कि बहु अगर तो कुछ नहीं कर रही है तो दो कब चाय बनाला राखी अब चाय बनाने जाती है और चाय बनाते हुए वो अपनी सास के बारे में ही सोच रही होती है कि सच में उसकी सास ऐसी है राम रे राम ये क्या चाय बनाई है उमा तेरी बहु ने या जहर बनाया है भला कोई चाय में इतना नमक डालता है क्या शांत रजो शांत बहु से गल्दी से चीनी की जगा नमक डल गया होगा मैंने भी तो पीना मुझे भी पता चला अरे उमा भी से तू अपनी बहु को सर पर मचड़ा मा जी ने तो रज्जो आंटी को भी चुप करवा दिया पत्तो साजिशे इनसे हो नहीं रही और कोई कर रहा है तो उसे भी कह रही है शांत रज्जो उमा के कान भी भरती है लेकिन उमा अपनी बहु की ही साइड लेती है और उसे कुछ भी नहीं कहती राखी को ये सब अजीब लग रहा था कि आज तक तो उसने सास के बारे में ऐसा कभी नहीं सुना कि सास भी कभी इतना प्यार कर सकती है क्या जी सुनिये, आज तक तो मैंने सासों के बारे में सुना था कि वो अपनी बबू को गर्मा गरम तेल में हाट डूबो देती हैं, पाल पकड़ कर मारती हैं, सुबह सुने नहीं देती, खाना खाने पर गालिया देती हैं, लेकिन माजी में तो सास वाले कोई गुणी ही नहीं है मा ऐसी है तुम ही ना मा को गलत समझ रही हो मा ने आस तक किसी से उंची अवाज में बात तक नहीं की राकी को लग रहा था कि कुछ समय बीच जाने के बाद तो उसकी सास का असली चहरा सामने आ ही जाएगा लेकिन कही महीने बीच जाने के बाद भी उमा अपनी बहु पर बिल्कुल बेटी जैसा प्यार लुटा रही थी अब भी राखी को अपनी सास के प्यार पर भरोसा नहीं था एक रोज राखी खाना बना रही थी कि तभी राखी की साड़ी के पल्लू में आग लग जाती है जब तक राखी का ध्यान उस आग पर जाता कि इतने में उमा आकर उस साड़ी के पल्लू से आग को अपने हाथों से बुझा देती है जिस वजे से उमा का हाथ जल जाता है बहु तो ठीक तो है ना कितनी बार कहा है खाना बनाया कर तो गुंगट मत किया कर ये तेरा अपना ही घर है लेकिन नहीं तुझे तो कुछ सुनना ही नहीं है मा आप ठीक तो हो ना मा ये क्या किया आपने ऐसे कोई आग बुझाता है अरे आपने अपना हाथ जला लिया क्या करती अगर कुछ और सोचने लगती तब तक तो ये आग से गिर जाती ना माजी ने मुझे बचाने के लिए अपना हाथ जला लिया बहु तो कुछ बोलती क्यों नहीं है तू ठीक तो है ना हाँ माजी मैं ठीक हूँ लेकिन ये आपने क्या किया मुझे बचाने के लिए अपना हाथ जला लिया अरे बहु तू ठीक है, बस मुझे और क्या चाहिए, मेरे बच्चे ठीक रहे, खुश रहे, बस मैं इतना ही चाहती हूँ अरे उमा क्यो चिलाई तू, और ये क्या, तेरे हाथ को क्या हुआ, मैंने कहा था न, तू अपनी बहु को सर पर मत चड़ा अरे मुझे कुझने हुआ है, वो तो बहु की साड़ी में आग लग गई थी, तो उसे बुझाने के चकर में मेरा हाँ जल गया तूझे तो समझाना ही बेकार है, तू तो बहु में ही बेटी ढूंड रही है रज्जो काकी, आप मेरी माजी के बारे में कुछ भी मत कहिए माजी, मैं जब से इस घर में आई, थबसे आपने मुझे एक बेटी की तरह रखा प्यार दिया इज़द दी, लेकिन मैं तो बस यही सोचती रही, कहीं के सबाब ढूंड तो नहीं कर रही मैंने कहा था, मा कभी किसी से उची अवाज में बात तक नहीं करती, वो क्या तुम्हारे साथ कोई साजिस करेगी अरे बहू, मेरी बेटी नहीं है, लेकिन जब से तू इस घर में आई है, मेरे घर में रोनक आ गई है, रोनक जब राकी के साथ यहाथसा होता है, तब जाकर उसे समझाता है कि उसकी सास तो असल में उसकी मा से भी बढ़ कर है, वो ढोंग नहीं कर रही थी, अब अगली सुबा ही देर से उटने वाली राकी अपनी सास से पहले उटकर घर का सारा काम कर चुकी होती है, और ये बी उमा की वजे से ही आया था दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें शेर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा